तो फ्रेंस आज हम बात करने वाला है एक एसा स्मार्ट टीवी 4K टीवी जो कि 30 हजर के अंदर आने वाला है 30 हजर के अंदर आता है और इसमें जो कंपनी के तरफ से जो फीचर से काफी अच्छा फीचर दिया हुआ है इसलिए मैं इस टीवी को आपके सामने लेका आया हूँ आज जी हां दोस्तों जो टीवी के बारे में आज हम बात कर रहे हैं दोस्तों वीडियो को फठाफट से सेयर कर दिजिए आपके दोस्तों के साथ दोस्तों यह जो टीवी है इस टीवी में सबसे पहले इसका खासिएत है इसका पैनल जी हां दोस्तों यह जो पैनल है इसको जो बोला जाता है glow LED पैनल क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा brightness दिया हुआ है 400 नीड्स का brightness इस टीवी में है 43 इंचेस का यह जो 4K टीवी है इसमें 400 नीड्स का जो ब्राइटनेस इसमें आपको दिया गया है जो कि काफी हद तक अच्छा परलब लाइट इसमें आपको ज्यादा दिखने को मिल जाएगा जिसके वज़े से जो पिक्चर का कलर और कंट्राक्ट उभर कर आता है आपके टीवी में जिया दोस्तों इसके बाद इसमें आपको कलर गामट जो 94% कलर गामट में दिखने को मिल लेकिन यह जो भीव का 43 इंचेस का टीवी है इसमें आपको 84 वाट का डीजे सांड देखने को मिल जाता है जो कि जब हम खरीते हैं या इसको यूज करते हैं तो इसका दो चीज़ को पर ज्यादा करके ध्यान दिया जाता है सांड क्वालिटी और पिक्ट्र क्वालिटी इसका ब्राइटनेस को आटो मोड में कम या ज्यादा करता है और उसके साथ अंबियेंट लाइट सेंसर और एक फिचर से साथ में जो टीवी का डीजाइन है काफी स्लीम है डीजाइन उसके साथ सुनिलिमड kitला बोडी करना को लाइन उसके साथ इसका अगर हम ऑपरेटिंग سिस्टम पर बात करें इसका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है गोगल टीवी एंड्रोइड ऑर्संक् pale आता है Android 9.0 वर्षन में आपको मिलता है साथ में गूगुल टीवी उसके साथ साउंड में जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था बढ़ाइब बाद्स नहीं आता है जो कि इसमें आपको विखने को मिल जाता है उसके साथ अगर गूगल टीवी इसमें आपको बताया कि गूगल टीवी तो इसमें आपको गूगल आसिस वी मिल जाएगा इसका जो remote है, यह IR-based remote है, Bluetooth IR-based remote, इसमें आपको Google Assistant, जो कि Voice Assistant के लिए Google Assistant दिया हुआ है, इसका remote में, साथ में Google TV के तरों से आप कई application यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि Netflix हो गया, YouTube हो गया, Spotify, YouTube Music, Prime Video, Disney World Star, with Apple TV+, Apple TV भी इसमें आपको support करता है, Sony Live, MX Player, G5, both, इसे कई सारे application आप इस TV मे use कर सकते हैं, जो कि आप इसको download कर सकते हैं, requirement नहीं रहेगा, तो इसको आप delete करके, आपको TV से निकाल सकते हैं, उसके बाद इसका remote का बात करें, remote में आपको Google Assistant का एक बटन रहेगा, जो कि Voice में काम करेगा, Voice Assistant के तरों यह काम करेगा, और यह साइट का अगर हम बात करें, इ इसके साथ Bluetooth, Wi-Fi, Hotspot, Wi-Fi बगरा सारी इसमें सपोर्ट करता है, स्क्रीन मिररिंग आप Google Assistant के तरों इसमें कर सकते हैं, जो कि Chromecast के तरों आप स्क्रीन मिररिंग इसमें कर सकते हैं, जी हाँ दोस्तों यह जो model है, भी यू का 43 इंचेस का, ग्लोव लीडी 84 Watt का, इसका सबसे दो चीज़ आप ध्यान दिजिएगा, कंपनी इस रेंज में इस model को निकाला है, जो कि sound quality और picture quality दोनों बहुत बेस्ट है, जिसके बज़े से TV का जो प्राइस थोड़ा सा ज्यादा, मतलब इस ब्राइंड के सबसे TV का प्राइस बहुत ही बढ़िया है, जो इसका प्राइस ह जो कि 28,991 रुपे है इसका प्राइस है, उसके साथ आपको अगर आप यह खरीदते हैं, इसका प्राइस है, इसका लिंक आपको देखिस्वर में दे दूँगा, आप वहां से खरीच सकते हैं, आपको इसमें cashback बगएरा, अगर आपके पास card बगएरा है, तो उसमें से काफी बेतर होने वाला है, जी हां दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, यह जो टीवी आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट करके